शिवी, राजा बली, राजा रघू के दान हम सबला प्रेण न दे थे। कैंसर के उपचार बर ऑग कतको के स्वास्थळाप खातिर रक्तदान के जरूरत है। आज बेरा हे विश्वरक्तदान दिवस के। इहां रक्तदान के महत्ता है, रक्तदाताला प्रेणा दे थे, आज के ये दिवस हा, खून के दान करियाला, आज प्रोत्साहित कर थे, आज 14 जून के दिवस हा, संगी हो, आज 14 जून हम विश्वरक्तदान दिवस के रूप में मनाथन, तब तुमन सोचत हो हूँ, क्या 14 उनकी काविसेज बात है जेला हम विश्वरक्तदान दिवस के रूप में मना थन तब एकर कारण ये है संगी हो जीव विज्ञानी काल लेंड इस्टीनर हा ब्लड ग्रूप A, B, A, B और O के खोज करीज ये जीव विज्ञानी ला इही खोजमा नोबल पुरुसकार घलो मिले ह अव इही काल लेंड इस्टीनर के जनम 14 जुन 1868 में होई रही से तबहे वर्स 2004 से आजे के दिन 14 जुन ला विश्वरक्तदान दिवस के रूप में मनाता वथन रक्तदाता मल्ला प्रेणा दे थे ये आज के दिन हा संगी हो जो भी करना है जियत ले कर ले ये सरीर तो नश्वर आए सत कर्म करबे दान करबे तीही तोर काम आही ये सरीर माटी के पुतला आए ये माटी के पुतला पर अभिमान मत कर इही बातला गीत के माध्यम से भगत साहुहा हम सब लशिक्छा दे थे तबावसुनन ये माटी के चोला के जनकर गुमान माटी के ओढ़ना माटी बिचाओना माटी में मिल जाना है कहत कभीर सुनो भई साधू सत गुरू नाम ठिकाना है माटी के चोला के जनकर गुमान संग जिन्धी हवे जिन्चार केगा जिन्धी हवे जिन्चार केगा मन माला गन कर ले मन माला गन कर ले भक्ति भजन कर ले नहीं ये भरोसा संसार केगा जिन्धी हवे जिन्चार के माटी के चोला के जनकर गुमान संग जिन्धी हवे जिन्चार केगा जिन्धी हवे जिन्चार के दुनिया में आएगा नर्तन पाएगा काहिला माने नहीं आउनाने पन मेंगा भी किस खेलन मेंगा दुख सुखला जाने नहीं पल पल में जिनगी के देरा घटत है चल संगी सोच विचार केगा जिनगी हवे दिन चार के आठी के चोला के जनकर गुवान संगी जिनगी हवे दिन चार केगा आइज जवानी हा चुरुआ के पानी हा देखत हा बस गवागे रे संगी देखत हा वो गुनिस ना गुनिस ना सोचिस विचारिस ना तुरते बुढ़ा पहया आगे रे संगी कैसे फिकर नहीं लागे तो ला अपन जिनगी के उठार के गा जिनगी हवे दिनचार के माठी के चोला के जनकर गुमान संगी जिनगी हवे दिनचार के बात अब सुन संगी मने मन गुन संगी लग जा हरी के चरन वो बड़ा जयालू है वो बड़ा किरपालू है संकटला कर थे हरन कैसे भाव सागर्म बन ही गम उर संगी जिन दोंगा पतवार के गा जिनगी हवे दिनचार के माठी के चोला के जनकर गुमान संगी जिनगी हवे दिनचार के माठी के चोला के जनकर गुमान संगी जिनगी हवे दिनचार के संगी हो अभी हमन सुनत रहिन गीत माटी के चोला के जनकर गुमान जेला स्वर्दे रहिस भगत साहु हा अवजिया घात सिक्षा प्रद रहिस संग्वारी हो आज विज्ञान के चमतकार जगा जगा देखे सुनिबर मिल थे इहीं विज्ञान के युग में मोबाईल आज छागे है आज लईका सियान सब के हाथ में मोबाईल है अव मोबाईल के बिना मैंखिय अपन कदम नहीं भड़ा सकत है तबाव सुनन वारता मोबाईल के दुनिया अविकर वारताकार है अनिल कुमार कश्यप्षा बच्चो तुमन हां आजकर एक ठन चीज ला बहुत ज़्यदा देखा था जाना था वो चीज का है और वो चीज हरा है मोबाईल यह मोबाईल हा आजकल हमर जीवन के अहम हिस्सा बन गए है जैसे हमर जीवन में चाउरदार कपड़ा लत्ता और दूसर चीज मन के महत्व है वैसने हमर जीवन में अब मोबाईल महत्पून हो गए है कालेका कासियान काबूरा काजवान आज जन न देख वे उकरे हाथ मोबाईल हा पुराना लेंड लाइन फोन के विक्सित रूप हर रहे है यह हमर जीवन में अब बहुत महत्तपूर्ण हो गए है यह फोन सबसे पहली खोज ग्रहम बेल नाम के वैग्जानी खा सन 1876 में करे रही से आज से लगभग 138 साल पहले वह समय फोन के उपयोग केवल बात करेबर होत रही से और वह समय बहुत कम दूरी तक ही बात करे जा सकत रही से लेकिन जैसे जैसे हमर विग्ञान और तकनी का तरक्की करद किस्ट फोन से बहुत लंबी दूरी तक बात करना संभ़ हो गए आजकल तो हमन सब जान था नहीं कि ये मुबाइल से हमन दुनिया के कोई भी कोना में रहने वाला आदमी संग बात कर सकते हैं तो ऐसे ये मुबाइल और लेंड लाइन फोन हां हमर मन के लिए एक दूसरा से संपर्क करे के एक अच्छा साधन बन गए है पर लेंड लाइन फोन और मुबाइल में अंतर हुए है जानना चाहो तुम हना कि ये का अंतर है लेंड लाइन फोन हमन पुराना जो पिच्चर आतरी से ओमा देखत रहे हैं लेंड लाइन से बात करे बर हमन लाइन तार के कनेक्शन के जड़वत पर थे पर मुबाइल से बात करें बर कोई भी तार के connection के जब्रवत नहीं होया मुबाइल हा डारेक्ट सिगनल ले थे बिना कोई तार के एक खर अलावा landline phone से केवल बात करे जा सकते जब कि मुबाइल से बात करें के अलावा हमना दूसर काम भी कर सकतें जैसे तुमना जोड़ घटाना गुणाभाग केलकुलेटर से करता तो ये मोबाइल ला भी हमन वही केलकुलेटर के तरह ही उपयोग कर सकतें कोई विशेज दिन ला याद रखे बर हमन लेमा रिमांडर लगा सकतें मतलब मोबाइल हमन ला कखरो जनम दिन, कखरो साधी के तिथी ये सब भी यात दिला सकतें तारीक देखे बर हमन ला कलेंडर के तरह हुपयोग कर थन टाइम देखे बर हमन ला घड़ी के तरह हुपयोग कर थन और वह इसने हम एक हर अनेक प्रकार से उप्योग कर सकते हैं अब मैं तुमनले बताना चाहता हूँ कि ये सब काम कैसे करते मुबाइल से अतिक सब काम करना कैसे संभाव है मुबाइल से सब काम करना ये वज़ा से संभाव है कि मुबाइल में एक उपकरन लगे होते जेला हमन्ट ट्रांसड्यूसर के थन ट्रांसड्यूसर अंग्रेजी की एक सब्द है ये एक प्रकार के इलेट्रोनिक सर्कीट है जो हमर आवाज ला इलेट्रोनिक सिगनल में बदल के दूसर मुबाइल में भेज देते और दूसर मॉबाईल में भी Transducer लगे उते जो नहां Electronic Signal लेकर फिर से आवाज में बदल दे थे ऐसे हमर आवाज हा Electronic Signal के रूप में एक मॉबाईल से दूसर मॉबाईल में आना जाना करते ना केवल हमर आवाज बल्कि SMS MMS और Internet संबंधी जो भी जानकारी है अही ट्रांसड्यूसर के माद्ध हम से उखर आना जाना होते मैं अभी कहा हूँ कि SMS और MMS तुमन तो जानते हो कि SMS और MMS का होते फिर भी मैं खरार्थ समझा दाऊ SMS के मतलब होते short message service और MMS के मतलब होते multimedia service जैसे हम अना पहली जमाना में चिठ्थी भेज़त रहें वह इसने अब mobile से हमन SMS भेज़तन पहली हमना SMS भेज़े के लिए सबसे पहले mobile में संदेश ला लिखतन ओला या ओला टाइप करतन फिर mobile से ओला दूसर mobile में send option से भेज़तन SMS से केवल संदेश भेजतन पर MMS जो की multimedia service है ओखर से हम संदेश भेज़े के लावा हम कखरो फोटो खीच के भी भेज सकतन हम कोई audio record करके भी भेज सकतन ओखर से हम कोई picture या कोई serial ये सब भी भेज सकतन तो इस प्रकार हमन mobile के बहुत सरा उपयोग कर सकतन अभी मैं जितना भी mobile के उपयोग के बारे में आप मनला बताए हूँ ओखर लिए हमन हा mobile company ला जेखर mobile हमन उपयोग में ला थन ओला एक निश्चित पैसा की राया के रूप में देना पड़ थे ये सुईधा दू तरह के होते एक हो थे pre-paid सेवा और दूसरा हो थे post-paid सेवा pre-paid सेवा में हमन हम mobile से जो भी सुईधा चाही चाहे SMS भेजना हो चाहे कखरों से बात करना हो या दूसरा प्रगार के सुईधा हो ओखर पैसा पहली देना पड़ थे पहली हमन उखर पैसा पटा थे नं उखर बाद हमन उखर सुईधा के उपयोग कर थे जबकि post-paid सेवा में पहली हमन mobile के उपयोग कर ले थे न उखर से बात कर ले थे संदेश वगरा भेज ले थान या इंटरनेट संबंधी उपयोग कर ले थान ओखर बाद हमन जितना और सुईधा की उपयोग करे हैं ओखर हिसाब से कंपणी हमनला बिल भेज थे वह बिल लप अठाके हम हमन फिर से उस मुबाइल के उपयोग कर थान तो इस तरह मुबाइल म दूसरा CDMA मुबाइल पहले तो मैं तुमनला एकर अर्थ बता दो जी एसम के अर्थ हो थे ग्लोबल सिस्टम फोर मुबाइल कम्मुनिकेशन और CDMA के अर्थ हो थे कोड डिविजन मल्टिपल एक्सिस जी एसम फोन और मुबाइल फोन दोनों तरह के फोन के उपयोग आचकल करे जाते और दोनों तरह के मुबाइल आजकल चलन में हैं पर सबसे जादा उपयोग आचकल जी एसम फोन के होते एकर अलावा सुईधा के दृष्टी से केमरा फोन म्यूजिक फोन टूजी फोन 3G फोन कई तरह के फोन हमनला देखे बर मिलते अब तुम लोग सुकता हो थ करते जैसे कि नाम से इस पस्ट है केमरा फोन से हमन फोटो खीश सकतन और वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकतन म्यूजिक फोन से हमन गाना सुन सकतन और देख सकतन यह सब सुईधा और इंटरनेट अचकल एक एठन फोन में आ गए है ओला कते स्मार्ट फोन और एंड्रॉ पूरा दुनिया लाइक गाओं के रूप में समेट के रख दे हैं एकर से हम दुनिया से जुड सकतन एकर से हम इमेल भेज सकतन कोई भी परिक्षा के आउनलाइन फॉर्म बढ़ सकतन और फीस पटा सकतन नेट बैंकिंग के माद्धियम से बिजली बिल और फोन बिल भी दोलोग है। अब कर सकतन नें और फिसने काम हैं जिएला हमन बीना कंप्योटर मुबाइल के मुबाइल के कर सकततन। ऐखर आलावा हमन मुबाइल में टाइम पास्कर सकतन। टाइम परस करे करते एकर से हम गेम वगरा डाउनलोड करके खेल सकते हैं पर हमनला एक बात के ध्यान रखना चाहिए कि मोबाइल के बहुत ज़्यादा उपयोग हमर लिए हानिकारक हो सकते एकर रेडियेसन से हमर स्वास्त में प्रतिकूल प्रभाव पढ़ सकते और एकर ज़्यादा उपयोग हमर जीवन के कईठन काम ला पीछे छोड़ सकते एकर से हमर कईठन काम छूड़ भी सकते जैसे हमर पढ़ाई लिखाई है खेल कूदे ये सब चीज हमर से पीछे छूड़ जथे तो जैसे संस्क्रित में कहें है कि अती सरवत्र वर्जेते अर्थात कोनों भी काम के अती करना नहीं चाहिए ये करण मुबाईल ला भी अपन सुईधा के नुसार ही जदका जरुरत हो उतका ही एकर उपयोग करना चाहिए दिन भर एकर से नहीं जूड़े रहना चाहिए हमर लिए जरूरी है पढ़ाई लिखाई, खेल कूद तो ये कामला भी हमर ला प्रात्मिक्ता देना चाहिए तो मुबाईल जैसे कि विज्जान है वैसे ही मुबाईल है विज्ञान लाहमन कितन कि विज्ञान अभी साब भी है और वर्दान भी है तो मोबाइल भी एक तरह से वर्दान भी है और अभी साब भी तो यह लाहमन ने निश्चा करना है कि हमन एखर उपयोग अपन स्विधा के नुसार अपन तरक्की के लिए करन कि एखर जादा उपय तो यह बात के ध्यान रखते हुए आप मनला मोबाइल की उपियोग करना चाहिए एक रितना उपियोग करना चाहिए कि हमनला के वाल एक हर से फायदा हो गर्मी छुट्टि मा ममा घरगे हो हुू। औहु हमर ममा घात मायारू हो थे, जतका मया हमर मा कड़ थे, ममा ओकले जाद मया कर थे हमर सग ममाला छोड के एक जह नव ममा है सोचो सोचो कोने ये ममा धड़ती में नहीं है आसमान में है तबावाओ आसमान के चंदा मामा के मया पावन अवे गीतला हम सुग्घर सुनन ये गीतला सोड़ देहे मंजु ध्रोवे अव साथी मन कर दो में जहँ है किमब आसमान मुण्दा इडिर्ण देहास चंदा ममा जच्दा ममा। चंदा ममा चंदा ममा चंदा ममा चंदा ममा रतिया चम्म चासे, चम्म चम्तेया, देगी मारे इससी कमा चम्म चम्मॉ कभू दी खस हस या कसी तैं कभू यंगा करी रोटी सरसे जिद्वा जूड छैहा देहं तो पथेरा गोटी कभू दी खस हस या कसी तैं कभू यंगा करी रोटी सरसे जिद्वा जूड छैहा देहं तो पथेरा गोटी आन्ना खिली वो भारा बांटी गिली के देवो दमा जटना मा जटना मा जड्दार पी देवो एप आना जे तैंक तोरी गाउं मा रुख नाराई आउ हवा ना पानी ना कोनो है जीव जन तूं कैसे चलाए जिन में गानी तोरी गाउं मा रुख नाराई आउ हवा ना पानी ना कोनो है जीव जन तूं कैसे चलाए जिन में गानी कोई भी ही खीरा जोनी ना यम ली ना यमा चंद मामा चंद मामा चंद मामा चंद मामा चंदा मामा, चंदा मामा, चंदा मामा सब्सक्राइब के भाई तैहा, निख लगे तोरे छाओं मा सब्सक्राइब के दाई के भाई तैहा, निख लगे तोरे छाओं मा सब्सक्राइब के दाई के भाई तैहा, निख लगे तोरे छाओं मा तोरी बरे आहूं खाई खाजानी नामा कुरी था पैजामा चंदा मामा, चंदा मामा, चंदा मामा रख्षीया चमे कसे, चम चम पैणा, दीनी मारे इससिकामा संगी हो अभियमन सुनत रहिन गीत चंडा मामा ज़हा घात निकला केस और इकर मया मिलीस इही गीतला स्वर्दे हे मंजू ध्रुवे और साथी हा संगवारी हू, प्रस्नोत्तरी हमर घ्याल बढ़ा थे, तभे तो बालवाटी का नवा नवा प्रस्नल लेके हमर बीचा थे, अइसने पिछले प्रस्नोत्तरी अंक 333 के सही उत्तनला देखन संग्वारी हो पीछले प्रस्णत्तरी अंक 363 में हमन आप सबला 5 ठन प्रस्ण पूछी रेहन तब एकट सब बो प्रस्न के उद्तलना जटकुन सुनलो पहला प्रस्णर ही से भाड़ति य संव्विधान के जनक कोन हैले तबेकर उत्तर है, भार्तिय सम्विधान के जनक डॉक्टर भीमराव अम्बेटकरजी हरे दूसर प्रस्तर ही से, अक्छे तृतियाला 36 गणमा कौन से नाम से जाने जा थे तबेकर सहीं उत्तर है, सवर उडजा के सरोत का हरे तवेकर सही उत्तर है सवर उड़्जा के स्रोत सूर्य हरे चौथा प्रस्नरही से मतदान करे के सही उमर का हरे तवेकर उत्तर है मतदान करे के सही उमर 18 वर्ष हरे पाच्वा प्रस्नरही से एक घंटा में के मिनट हो थे तब एकर सही उत्तर है एक घंटा में 60 मिनट हो थे संगी हो ये तुरही से अंक 363 के सबो प्रस्ना के उत्तर अब देख्थन जल्दी से कापी यो कलम ना निकाल लो और लिखत जावो प्रस्नो तरी अंक 364 के प्रस्नला तब एकर प्रस्ना इसन है सबसे पहला प्रस्नला लिखू कदे रत समूह सबो जल्ला दान कर सक्थे ध्यान से सुनू कदे रत समूह सबो जल्ला दान कर सक्थे दूसर प्रस्न है गवरया पक्छीला 36 गडमा काचीरई कते फिर से सुनू गवरैया पक्छीला 36 गडमा का चीरई कते तिसर प्रस्न है रक्त समोह के खोज कोन करे है चौथा प्रस्न है हमर 36 गड से कदे सांसदला केंद्र में अभी अभी मंत्री बना है फिर से सुनू हमर 36 गड से कदे सांसदला केंद्र में मंत्री बना है पाचवा प्रस्न है कतका सेंटी ग्रेट ताप मान में पानी हा खोज जथे संगी हो प्रस्नल एक बार फिर से ध्यान से सुनलो पहला प्रस्न है कदे रक्त समूह हा सब्बो जलना दान कर सक्थे दूसर प्रस्न है गवरेया पक्छीला 36 गड मा काची रही के थे तीसर प्रस्न है रक्त समूह के खोज कोन करे है चौथा प्रस्न है हमर 36 गड से कदे सांसदला केंद्र में अभी अभी मंत्री बना है पाचवा और आखरी प्रस्न है कतका सेंटी ग्रेट ताप मान में पानी हा खोल जथे तो संगी हो अभी हमन लिखत रहें प्रस्नों तरीके प्रस्नला और जेकर उत्तला आप मन नान नान हात में लिखके जरूर भेजू तो संगी हो फिर अब मजा लेके बेरह घलो आवा थे अव आप मल्ला ये बाल वाटीका के कारेकरम हा कैसे लाग थे तेला जरूर लिखो और संगी हो आज हमन जतका देखे हन रक्त समुह के बारे में तेला घलो ध्यान से सुन हूँ अव आप मन्हा अपन पढ़ाई के साथ साथ गर्मी छुट्ती मला घलो अच्छा धंगली बिता जैसे अभी कौन सी क्लास मा जा हो तेकर क्लास के पहले ले तैयारी कर लो कापी पुस्तक ला अपन दिदी भीया मन से ले लो अव जे क्लास में जा हो जे कक्छा में जा हो तेकर बने ढंके घलो तैयारी ला कर लो अव संगी हो तुही मन्तो हमर देश के हमर भारत के भविश तो अच्छा से पढ़ हूँ अपन देश के अपन माता पिता के नाम रोसन करूँ तो संगी हो आप मल्ला हमर आज के बालवाटी का कारेकरम कैसे लागे तेला अपन नान नान हात में लिखके हमर तक जरूर पठो हूँ आप मन के चिठ्ठी के हमला अगोरा रही तो अब देव अपन चंचल दीदी लबिदा जै हिंद